जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं एक बार फिर से एक नई वीडियो के साथ DEVELOP INDIA EXPRESS में। दोस्तों, हाल ही में भारतीय रेलवे ने गुजरात के गांधीनगर कैपिटल स्टेशन को, भोपाल के हबीबगंज स्टेशन को एक वर्ल्ड क्लास स्टेशन के रूप में विकसित किया गया है और कुछ इसी तरह की वो तमाम सेवाएं प्रदान की जाती हैं जैसा एयरपोर्ट होती है या फिर उससे भी बढ़कर सेवा दिया जाता है और वर्ल्ड क्लास स्टेशन बन जाने से प्राइवेटाइजेशन भी किए जाने की उम्मीद है। दोस्तों, कुछ इसी तरह की खबरें हैं कि बिहार में कुछ रेलवे स्टेशन हैं जिसका पुनर्विकास किया जाएगा, यानी कि उन सभी रेलवे स्टेशनों को वर्ल्ड क्लास के तर्ज पर निर्माण किया जाएगा, स्थापित किया जाएगा और उसमें वैसी तमाम सेवाएं प्रदान की जाएगी जैसा कि एयरपोर्ट पर मिलती है। दोस्तों, बताएंगे आपको कौन-कौन से स्टेशन हैं बिहार के जिसमें किन सब रेलवे स्टेशनों का नामांकन किया गया है। इससे पहले अभी तक आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है जरूर से कर लीजिएगा और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर से प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों, बात करें वो सबसे बड़ी सौगात की, तो बिहार में पहले से ही गया, राजेंद्र नगर टर्मिनल, मुजफ्फरपुर, बेगूसराय और सिंगरौली रेलवे स्टेशनों को एक वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन के तर्ज पर बनाने की अनुमति ईस्ट सेंट्रल रेलवे द्वारा मिल गई है। अब बात आती है और ये सबसे बड़ी खुशखबरी है अब तक के लिए जिसमें शामिल किए गए हैं उनमें से दरभंगा, सीतामढ़ी, बरौनी, ये तीन ऐसे रेलवे स्टेशन हैं जो बिहार के हैं और ईसीआर के मुताबिक दरभंगा, सीतामढ़ी, बरौनी, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन जो कि यूपी में है, धनबाद जो कि झारखंड की ओर से है। तो ये पांच रेलवे स्टेशन फिर से उजागर किए जाएंगे। और यहाँ पर सबसे बड़ी खुशखबरी मिली है जो कि यह बहुत ही हर्ष की बात है कि दरभंगा और सीतामढ़ी को भी इसमें शामिल कर लिया गया है और सीतामढ़ी को पर्यटन क्षेत्र के उद्देश्य से इसमें शामिल किया गया है और इस पर वैसी तमाम सेवाएं मिलेगी जिसमें जैसे बताएं, सबसे पहले स्टेशन को ग्रीन बिल्डिंग के रूप में तैयार किया जाएगा जहां पर वेंटिलेशन आदि का पर्याप्त व्यवस्था होगी और रेलवे की ज़मीन पर मॉल, मल्टीप्लेक्स बिल्डिंग बनाए जाएंगे, सौर ऊर्जा का इस्तेमाल किया जाएगा और रेल यात्रियों के स्टेशन पर आगमन एवं प्रस्थान के लिए प्रवेश और निकास द्वार अलग-अलग होंगे और जिससे यात्रियों को भीड़ भाड़ का सामना नहीं करना पड़ेगा। और स्टेशन पर एक्सेस कंट्रोल गेट एवं प्रत्येक प्लेटफॉर्म पर एस्केलेटर एवं लिफ्ट की सुविधाएं भी दी जाएगी ताकि एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म पर आने जाने में यात्रियों को कोई भी असुविधा न हो। यात्रियों को प्रदान की जाने वाली आवश्यक सुविधाओं में खान पान, वॉशरूम, पीने की पानी, एटीएम, इंटरनेट आदि भी शामिल किए जाएंगे। और साथ ही साथ पुनर्विकास के क्रम में दिव्यांगजनों के लिए भी सभी सुविधाएं जैसे रैंप, ब्रेल लिपि इत्यादि प्रदान किए जाएंगे ताकि दिव्यांगजन बिना किसी असुविधा के स्वयं भी रेल यात्रा करने में सक्षम हो सके। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपको ये छोटी सी जानकारी जरूर से पसंद आया होगा और पसंद आता है जरूर से लाइक करें अथवा शेयर करें। मिलते हैं आपसे फिर से किसी अन्य वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।